हुआ है है फ्रेंद्स वेलकम तो माई यूटूब चैनल पीकरामाइद्स मैं पपुकमार आप लोग के लिए कंपाउंड इंटेस्ट का पार्ट फोर के साथ आया हूं जैसा कि आप लोग पता है हम लोग रण की स्थिति में घर पे हैं तो हमारा यह पेसकस है कि आप घर पे कड़ी त्यारी करें कि एक्जाम जो है उसके बाद जब एक्जाम का हम लोग एक्जाम देने जाएंगे तो फिर हमारे प्रिप्रेसन में किसी तरह का कमी नहीं रहा जा इसके लिए हम आफ-लाइन के लावा ऑन-लाइन भी जो मेरा वीडियो आता है तो चुकि अभी जो है ऐ पार्ट फर्स्ट में जब हम कोशन बताया थे उसी तरीके का कोशन है लेकिन चुकि कंपाउंड इंट्रेस्ट का जो कोशन है वो बनाने का बहुत सरा मेथाड है तो चुकि कुछ पढ़ाते हैं तो उसमें बहुत सरा तरीका बताते हैं 5-6 टाइप बताते हैं कंपाउंड इंट्रेस्ट करने का तो लेकिन यहां जो ऑनलाइन है उसमें हम अगर एक ही कोशन को 5-6 तरीके से बताएंगे तो एक ही कोशन में टाइम पुरा लाप्स हो जाएगा इसलिए हम एक ह तरीके से बताया थे लेकिन कुछ हमारे जो ऑफ्लाइन बैच के स्टूरेंट्स है उन्होंने हमें कॉल किया कि सर जो एक और मेथर हमने बताया था आपको आना जिसे हमने उस पूलों को बताया था तो वह मेथर आप ऑल्लाइन बताईए चुकि हो सकता है सब को ज्यादा ब इन्हां राइच में बताने वाले हैं वह सब आपको न मिला होगा इसके पहले ना ही YouTube पे और आही और मैं लॉप मेघ्च में बहुत ही आसान question है ठीक है वैसे हमने भी बताया कि बनाने का बहुत सारा तरीका है लेकिन एक और तरीका आपके सामने हम डिसकास करते हैं यह तरीका आपको जब CI सरी का difference होगा वहां भी बहुत ही useful होगा ठीक है तो चलिए question को करते है प्रिंसपल दिया हुआ है आपका थाकि आपको भेतर तरीके से समझेंगे आपका टाइम दिया हुआ है दो वर्स ठीक है और रेट दिया हुआ है 4% सब और यहां पर आपको सिय निकाल ना है सबसे पहले हम देखेंगे कि रेट जो 4% उसका fraction त्यान से मुझेंगे कि रेट जो आपना 4% है उसका fraction वैलू क्या है तो आपको पता है रेट जो 4% है उसको आण़ों fraction में तोड़ेंगे टो एकटा होना होगा पचीस एकटा 25 कैसे हुआ तो कि आम बदाया है उसमें आपको बदा चुके हैं परसेंटेश का मतलग होता है नीचे 100 ओर और नीचे 100 रहेगा तो 4 से भाग करेंगे तो कि admired да doing का निकालना ऑं थेवार से कोने के लिए हम क्या करेंगे ठेक धिखेए ध्यां से दिखे गा पहले लिखेंगे 2 ठीक है एक घर बना लेंगे ठीक है फिर अधिर प्लसस्ट्परश में से एक घरा कर कدمे भी एक एक घर बना लेंगे ध्याUSE बहुत ही सिंपल और बहुत ही सरल तरीका पहले क्या करबेगे चुक्て 2 निए अगर तीन वर्स होता तो तीन वर्स दो वर्स और एक वर्स लिव欸 लेकिन-घुन्य वर्स के है तो पहले मुने दो फिर एक ठीक लेख तो पहले दो फिर एक ठीक है इस तरीके इसका मतलब है पचीस से पचीस दूना पच्यास यहनि कि दो सो ठीक है तो यहां पे हम कितना लिख देंगे दो सो लिख देंगे ठीक है तो 25 से कटेगा 25 अठे 200 तो यहां पर कितना लिख देंगे 8 उमीद करते हैं आपको समझ में आ रहा हो फिर से समझेंगे ठीक है चुकि यह C I हमें 2 वर्स का निकालना है ठीक है हम क्या कड़ेंगे पहले 2 लिखेंगे फिर एक लिखेंगे उसके बाद पांच हजार है तो पांच हजार का रेट जो है 1 वाई 25 फ्रक्शन में ठीक है तो पांच हजार का एक बटा पचीस हम निकालेंगे कितना आजाएगा 200 आजाएगा हमें यहाँ पर 200 लिख दिए प्लस चुकि उसके आद एक है और एक और घर है अब जो यह 200 है ना उसका हम एक एक बटा कीश निकालेंगे तो 200 का एक बटा पचीस कितना होगा 8 होगा अब हम देखेंगे 200 कितना होगा 400 प्लस आठ में एक से गुना करेंगे 8 हे कम आठ 400 में आठ जोने कितना होगा 400 इससे आसान तरीका तो मुझे नहीं लगता आपको कोई मेतजड है जब आप इसको प्रैक्टिस की जए ना तो यह जो रौफ हमने किया है वो करने की आपको जरूत बिल्कुन नहीं होगा ठीक है और आप ऐसे ही मन में ही सारे कोशन को कर लिजेगा ठीक है हम तो उमीद करते हैं यह सारा कोशन में चुकी गुना है यह भी आप मन में कर सकते हैं कर पाई कोशन देखते हैं ताकि आपका कंसेप्ट जे है वह हम क्लिएर करने की ने देखते हैं दूसरा कोशन तीन वर्स वाला है तो देखते हैं मुलधनाप का दिया हुए ह है तेटी तीन वर्स ठीक है और रीट भी दिया गया है रे टीदिया गया है छो पूर्नांग दोटा टीन परतीष अब जो मैं फ्रक्षन भेलों निकालेंगे छो में तीन से गुना करेंगे तो अठारा दो बीस तो बीस बाटा तीन होगा ठीक है और परसेंटेज है तो इसके लिए क्या होगा 100 यानिकी 100 से गुना करेंगे एक जिरो से जिरो यानि की एक वटा कितना आएगा 15 ठीक है अब ध्यान से देखिएगा हमको निकालना है C तीन वर्स का कि टे कंबाउंड इंट्रेस्ट घंग एक निकालना है तो सबसे पह से लिए इसया करेंगे ह समझ में देखिएगा सब करेंगे थी है विए जिए देखेंगा देखेंगा इधर दिख रहा है दिख रहा है दिख रहा है यहा चल्य को तेटी सो पशबतर का एक वट्टाबंदर ठीक है जब निकाल ने तो आपको पता है 15 दुना 30 ठीक है 15 दुना 30 होगा फिर तीन बचेगा उपड़ से साथ उतरेगा फिर 15 दुना 30 और 15 बचेटर तो 205 आ गया हमें आपके कितना लिखेंगे 200 अब जो है 225 का फिर एक वटा पंदरा लिकालना है है कि आप इपच्छी तरीके से समझ रहे होंगे 200 अपचीस का एक वटा पंदरा तो क्या होगा 15 से 15 एकम फंदरा ठीक है 15 एकम पंदरा होगा ऑटंदरा दिया 15 पचेट तो कितना आगया है अब हम क्या करना है यह अब बठता से समझ ले वाली बात है यह darum क्या करेंगे चोंकि यह 15 है न तो 15 का 15 का कि एक वटा 15 25 निकाल कर तो कितना होगा 1 होगा और इसी में एड़ करका कि यह लिखना है फिर समझेंगे 15 का एक वटा पंढल करने के तो एक होगा और एक कोई सी पंद्रह में जोड़ देंगे तो कितना होगा 16 होगा ठीक है आपको यही चीज समझना है अब यहाँ पे हम गुना कर लेंगे पास्ती 15 के 5 हासिल एक आना तीन दुना छो और एक साथ एक तीन दुना छो ठीक है प्लस 15 दुना तीस और प्लस 16 एक हम 16 चले उसका प्जोड देना है पांच और छो एक ग्यारह के एक है ना हासिल एक तीन और एक चार और एक पांच पांच और साथ बारह के दू ठीक है हासिल एक छो और एक साथ और आप कान से कितना आ गया है 721 चुकिसकि समझाने के लिए हम इसको कलकुलेटिव कर रहेने तो तो यह बहुत ही आसान में थड़ है किसी भी तरीके का compound interest को बनाने का आई ये अगला question discuss करते है, question number 3 जो कि आपके screen के सामने है 2000 का 10 पर 30 वार्षिक दर से 2 पुर्णांक, 1 वर्टा, 2 वर्ष का चक्रिवर्धी भ्याज ग्याद किजिए जब हमारा time पुर्णांक में दिया होता है, तो हम लोग थुरा सा खबरा जाते हैं कि यह कैसे बनेगा, लेकिन यह method उसके लिए अप्लाई होगा है, ठीक है time दिया होगा है, धाई वर्ष और rate दिया होगा है, आपका 10% ठीक है, चलिए तो आपको बता है, 10% का fraction value कितना होगा, एक बटा, प्रस होगा अब हम देखेंगे, चुकि हमको CI निकालना, धाई वर्ष का, धाई वर्ष का निकालना, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, धाई लिखेंगे, चुकि यह तीन वर्ष का होता था, तो तीन लिखते थे, दो वर्ष का होता था, तो दो लिखते थे, अब यह धाई वर्ष का ह करेंगे न तो यह 1 वाटा 2 आएगा कोई दिख्कत नहीं है अब देखेंगे यहां पर चुकि एक बटा 10 है ठीक है अब यहां पर हम कलकुलेशन नहीं करेंगे जो रॉफ करते थे वह नहीं करेंगे आपको समझना है जब 1 वाटा 10 निकालेंगे तो 1 0 सी 0 कट जाएगा तो कित गयते। अग्ला के लिए बता हैं कि एक वटाप दस करने की वाद इसी में 조र कड़े हम लिखेंगे ठीक है .. एक बोटा दस जब है इसका काड़ेंगे तो जीरो सजीरो कटेका दो कि बचेका लेकिन सो लिखेंगे से 20 में जोन के लिखेंगे तीन वाटा में दो गुने 20 और प्लस एक वाटा दो गुने 22 चलिए अब देख रहा होंगे यह 100 से कटेगा ठीक है दो आल में 100 से कटेगा और 5 से गुना होगा तो 500 प्लस यह भी 2 से कटेगा 10 10 दूना 20 कटेगा न और फिर 10 को 3 से गुना कटेगे 10 तीये 30 प्लस यह 11 दूना 22 कटेगा निकी 11 अब आप देख रहे हैं 530 530 और 11 कितना होगा 541 तो उम्मीद करते हैं यह भी कोशन आपको अच्छी तरीके से समझ में आओगा है ठीक है तो यह एक और खूबसरा सा कोशन डिसकस करते हैं बहुत एक खूबसरा सा यह तरीका है आपके लिए आपके एक्जाम के लिए किसी भी कोशन को बहुत ही कम समय में करने का ठीक है तो कोशन है अगला 16,000 का 5% वार्षिक दर से एक वर्ष का चकवर्दी ब्याद याद किजिए जबकि ब्याद छमाही दे हो यहाँ पे छमाही रहे तिमाही रहे कोई दिक्कत नहीं है यह नियम जो सब के लिए लाग होगा तो कोशन जो है आपका दिया हुआ है जिसमें मुल्धन 16,000 है ठीक है कोशन को ध्यान से देखेंगे मुल्धन आपका दिया हुआ है 16,000 ठीक है मुल्धन 16,000 दिया हुआ है अब आपको पता है चुकि छमाही ब्याज जो है छमाही दे है अगर ब्याज अगर छमाही दे है तो आपको पता है एक साल में कितने छमाही होते है दो तो यहाँ पर टा होता है ना आप समझ रहा होगे यहां पे रेट दिया हुआ है 5% ठीक है अचा रेट अगर 5% दिया हुआ है अगर मार के चली कि हम यह कहते हैं कि एक साल में जो है ना दस पर तिसेट वार्षिक दर से चलता है लेकिन छमाही अगर ब्यास दे हो तो फिर 6 महिने का है तो आपको पता है अगर एक साल का लितर अगर 10% तो छो महिन है सब्केंद को हो अभे यहां परीप फॉसरी दिया हुआ अपको पता है जब एक साल में 5% मिलता है तौट इसके पर 33 तो एक ओट चरी सॉ अब हमसे पुछा जा रहा है इसका व्याज क्या होगा बहुत यासान है बहुत यासान को सब्सक्राइब कर फिर एक लिखेंगे और एक गर बना लेंगे बस को से लिए डिखेंगे एक शबाटा है इस दी गुटाहिस सोड़ सधार का एक बट एव शोड़ धसा स्दान गए कोड़ आट इस तो को लोने खेक पूटक्ड मफाए यह Mट को भूग V तो बहुत यह आसान सा कोशन था उम्मीद करते हैं आपको अच्छी तरीके से समझ में होगा आई एक और प्यारा सा कोशन जो देखते हैं इसी बेस मतलब इसी बेस के अधार पर होगा तो कोशन है आपके स्क्रीन के सामने बारा सोड़ी एक लाग पचीस अजार का आठ परतिशत वार्सिक दर से नौ महा का चक्रवर्धी ब्याज ग्याद कीजिए जबकि ब्याज प्रत आपका टाइम दिया हुआ है अब यहां पर एक चीज़ समझेंगे तो कि टाइम जो है नौ माह ठीक है लेकिन आपसे यह कहा जा रहा है कि ब्याज जो है वो तिमाही दे है अच्छा आप यह समझेंगे कि नौ महीने में कितना तीन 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 होता है तो यहां पर जो हम करेंगे वो कितना करेंगे वो तीन साल करेंगे चुक्त आपको पता है कि नौ महा में तीन ती माही आता है इसलिए हमें हाँ वर्स को तीन तीन वर्स अब यहां रेट का हम बात करें तो डिट दिया हूआ अठ परतिसद अच्छा आप एक चीज़ समझेंगे जब रिट दि शेखने की आफ पर तीसाट में तो को पाता है कि आट पर तीसात इक साल हुआ तो छे महिने में तो परत्यसाते पर तीशंट मिलेगा और जो कूसन बस Even केरा नहीं तो रेत रेट रेट दिया हुआ कहले तो कि तीन साल है तो के बाते थी न सार थीद एक गर घर बना लेंगे ठीक है रहने के लिए लिए में खोषान में बनाने के लिए ठीक है फिर दो लिखेंगे और फिर एक घ्ली की चलिए बहुत खुब्सूरा सा कोषान है' अब हम क्या क्या है एक sustainability पचीईस भजार का एक बटां चाहिए तो डू जिन बचा पर जब एक सों पचीश में पांच से भागत में इसाज के अंस outta कर दोब च्रों ठैक है ध्यान समझेंगे फिर सें एक सो एक लग पचीस हजार है ठीक है इसका हम एक वटा पचास निकालेंगे तो एक जिरो से खट गे अब यूचयों जplease लेंगे तो इल्यों सिने कट dai है ठीक है अब इसके लिए क्या करना है ये 50 का एक बटा 50 तो निकालना है ये साथ के साथ इसी में जोर के यहां पर लिख देना है ठीक है तो 50 का एक बटा 50 कितना होगा एक होगा लेके 50 में एक जोर के लिखें कितना होगा फिक 50 होगा चलिए अब हम क्या करेंगे पचीस थी कितना होगा 75100 प्लस पचास दुना 100 और प्लस 51 एकम 51 ठीक है अब जल से इसको हम एड करेंगे तो पशेतर सो और एक सव चैटर सो एक्क्यावन यहनिके हमारा आंसर कितना आ गया चैटर सब तो उम्मीद करते हैं यह पूरे टॉपिक में चुकिया है पांच वीडि तो उम्मीद करते हैं यह सारा कोस्तुण यह आपको अच्छा लगा होगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा कुछ नया बताने के मकसब ये वीडियों बना रहे नहीं तो यह पहले बिदा चुकिया तो अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में बेल आइकन को भी प्रेज कर ले ठीक है तो मिलते हैं फिर अगले टॉपी के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल लखे और घर पे ही रहे घर से बाहर ना जाए